फ्रेंड्स, आज हम शुरू करेंगे वैदिक सभ्यता एवं संस्कृति की। जैसा कि हम जानते हैं, जैसे कि सिंधु सभ्यता है, उसके बाद में ये जो सभ्यता है आर्यों की वैदिक सभ्यता पनपी। सिंधु सभ्यता के हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिए हैं और आज हम शुरू करने वाले हैं वैदिक सभ्यता से जुड़े हुए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को। फ्रेंड्स, अगर आपको ये चैनल पसंद आ रहा है, अगर आप इसमें जो टेस्ट सीरीज़ हैं वो सॉल्व करने जा रहे हो तो प्लीज़ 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 अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वैदिक सभ्यता से जुड़े हुए 170 क्वेश्चंस और इसमें कितने क्वेश्चन सही होते हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ में आपको ये हेल्प करेगा कि अगर आपका कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं रहा इस टॉपिक से। तो शुरू करते हैं। ऋग्वैदिक कालीन दस राजाओं का युद्ध, जिसे दस राज युद्ध या दस राज्य के युद्ध कहते हैं, वो किस नदी के तट पर लड़ा गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड। तो आज हम जैसे कि आर्य सभ्यता की बात करेंगे, आर्य सभ्यता को ही वैदिक सभ्यता के नाम से जाना जाता है। सप्त सैंधव प्रदेश में जो आर्य सभ्यता पनपी थी उसकी बात करेंगे। साथ ही साथ में कुछ जो हमारे वेद हैं, चार वेद हैं, उनके से जुड़े हुए क्वेश्चंस करेंगे। तो इसमें जो दस राज्य युद्ध जो है वो किस नदी के तट पर लड़ा गया ये हम देखते हैं। तो ये जो जो पुराना नाम है परुष्णी और आधुनिक नाम है रावी, रावी नदी के तट पर लड़ा गया। परुष्णी भी रावी नदी को ही कहते हैं, इसका प्राचीन नाम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक काल में मूल्य की इकाई थी। वैदिक काल में जो मूल्य होता था उसकी इकाई क्या थी? तो उसे निष्क कहते थे। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में सूक्त हैं, तो किससे जुड़े हुए हैं, कौन से देवता के हैं? तो वो इंद्र के विषय में सबसे ज़्यादा हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में सूक्त हैं इंद्र के विषय में। कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रि या वेद त्रि कहलाते हैं? कौन से तीन वेद हैं? हम सब जानते हैं कि चार वेद हैं हमारे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। अब इन चारों वेदों में से कौन से तीन हैं जो साथ में जो संयुक्त रूप से त्रि या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो वो हैं, फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति की सर्वप्रथम व्याख्या किस धर्म ग्रंथ में मिलती है? वर्ण व्यवस्था जो है उसकी उत्पत्ति कौन से ग्रंथ में देखने को मिलती है सबसे पहले? तो वो ऋग्वेद में देखने को मिलती है। वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन कौन थे? उल्लुक कणाद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक उल्लुक कणाद। गायत्री मंत्र का संबंध है कौन से वेद से है? तो ऋग्वेद से है।
वैदिक काल में आजीवन कुंवारी रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाली विदुषी नारी को क्या कहते थे? उसको कहते थे ब्रह्मवादिनी। सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ब्रह्मवादिनी कहते थे, जो कि आजीवन कुंवारी रहती थी और विदुषी होती थी, मतलब शिक्षा ग्रहण करती थी। निम्नलिखित में से किसने वैदिक ऋचाओं की रचना नहीं की थी? तो इनमें से किसने नहीं की थी वैदिक ऋचाओं की रचना? तो स्वयंवरा ने नहीं की थी, बाकी घोषा, अपाला और विश्वस्वरा ने की थी। यजुर्वेद में किसका उल्लेख मिलता है? यजुर्वेद में किसका उल्लेख मिलता है? तो यजुर्वेद में कर्मकांडों का उल्लेख मिलता है। कठ उप, उप, उपनिषद जो है निम्न में से किस एक से संबंधित है? तो कठ उप, उपनिषद जो है ये किससे संबंधित है? ये यजुर्वेद से संबंधित है। अगला है, आर्यों के वस्त्र पहनावे के लिए सही कथन है। आर्यों का जो वस्त्र थे, वो जो पहनावा पहनते थे, वो अधिवास या द्रापी कहते थे, जो ऊपरी वस्त्र होते थे उनको कहते थे अधिवास, बिल्कुल सही। वास कमर के ऊपर शरीर का जो वस्त्र होता था और नीवी कमर के नीचे को का जो अधोवस्त्र होता था उसे कहते थे। तो उपयुक्त सभी सही हैं। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का जो संकलन है वो ऋग्वेद पर आधारित है। निम्न में से कौन सा वेद गद्य व पद्य दोनों में लिखा गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसे चंपू शैली भी कहते हैं। गद्य व पद्य दोनों में लिखा गया है, वो कौन सा वेद है? तो वो है यजुर्वेद। थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। वैदिक काल में गोधूम किसे कहा जाता था? गोधूमा वैदिक काल में किसे कहा जाता था? तो ये किसे कहा जाता था? गेहूँ को गोधूमा कहा जाता था। ऋग्वैदिक युग में निम्नलिखित में से कौन सा मनोरंजन का साधन नहीं था? तो कौन सा साधन नहीं था? दुष्कर्म था, रथ दौड़ था, संगीत था। कौन सा नहीं था? नौका दौड़ नहीं था। थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। विवाह होने तक शिक्षा ग्रहण करने वाली कन्या को निम्नलिखित में से क्या कहते थे? विवाह होने तक, मतलब जो आजीवन ही विवाह नहीं करती थी वो तो ब्रह्मवादिनी होती थी, उनको आ, कहते थे ब्रह्मवादिनी। और जो विवाह होने तक शिक्षा ग्रहण करती थी उनको सद्योद्रिहा कहा जाता था। सद्योद्रियाहा, सद्योद्रियाहा। अगला है, छांदोग्य उपनिषद का संबंध किस वेद शाखा से है? छांदोग्य उपनिषद का जो संबंध है वो सामवेद से है। वैदिक नदी कुंभा जो है काबुल, जिसका प्राचीन नाम है, का स्थान था। कौन सा स्थान था? वैदिक नदी कुंभा या काबुल कह सकते हो आपका प्राचीन स्थान था। तो कौन सा था? अफ़गानिस्तान। निम्न में से कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? तो कौन सा शामिल नहीं है? भागवत शामिल नहीं है। बाकी हैं भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र और उपनिषद। वैदिक राजाओं व राज्यों के निम्नलिखित युग्मों से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, ये बताना है। जैसे कि कौन से राज्य के कौन से राजा हैं, जैसे अजातशत्रु काशी बिल्कुल सही है, जनक विदेह बिल्कुल सही है, अश्वपति के कई के थे बिल्कुल, जन्मेजय मद्र के ये गलत है, ये सुमेलित नहीं है। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है। सामवेद में किसका उल्लेख है? सामवेद में किसका उल्लेख है? सामवेद में संगीत का, स से शाम वेद से संगीत का उल्लेख है। और अथर्ववेद की बात करें तो उसमें जादू कर्मकांड है यजुर्वेद में। ऋग्वेद का प्रसिद्ध पुरुष सूक्त सृष्टि का ब्रह्मा इस कारण प्रसिद्ध है कि इसमें वर्णन है। ऋग्वेद का जो प्रसिद्ध पुरुष सूक्त है, पुरुष सूक्त सृष्टि का ब्रह्मा, ये किस कारण से प्रसिद्ध है? क्योंकि इसमें किस चीज़ का वर्णन है? इसमें ब्रह्म के चार अंगों से चार वर्णों की उत्पत्ति को बताया गया है। तो ये जो चार वर्ण होते हैं उनके जो उत्पत्ति है वो ब्रह्म के चार अंगों से हुई है, ये बताया गया है। वैदिक काल में कर को कहा जाता था। वैदिक काल में कर को क्या कहा जाता था? कर को कहा जाता था कर मतलब बलि। प्राचीनतम उपनिषद थे। प्राचीनतम उपनिषद कौन कौन से थे? बृहदारण्यक और छांदोग्य, ये दो थे, बृहदारण्यक और छांदोग्य। अनुलोम विवाह का क्या अर्थ है? अनुलोम विवाह किसे कहते हैं? जिसमें उच्च वर्ग का पुरुष होता है और निम्न वर्ग की स्त्री के साथ में विवाह होता है। तो ये पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन वैदिक ग्रंथों का अंग नहीं है? कौन सा वैदिक ग्रंथों का अंग नहीं है? संहिता, उपनिषद और आरण्यक है, पुराण नहीं है वैदिक ग्रंथों का अंग। वैदिक काल में जन्म से मृत्यु तक व्यक्ति के कितने महत्वपूर्ण संस्कार होते थे? तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोलह संस्कार होते थे। जैसे जन्म से लेकर मृत्यु तक इंसान मरता था तब तक वो संस्कार होते थे। कोई उपनयन संस्कार होता था, कोई पढ़ाई से रिलेटेड। गर्भ में जब बच्चा आता था तब से लेकर और जब तक उस मृत्यु होती थी तब तक सोलह संस्कार होते थे। तो इसके बारे में आपने सुना होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
वेद अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी बात ऋग्वैदिक स्त्रियों के संदर्भ में सही नहीं है? कौन सी बात सही नहीं है ये बताना है। तो वे सभा की कार्रवाई में भाग लेती थी, तो बिल्कुल लेती थी। वे यज्ञों का अनुष्ठान करती थी, बिल्कुल। वे युद्धों में सक्रिय भाग लेती थी, बिल्कुल। उसका, उनका बाल विवाह हो जाता था, नहीं। ये फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था? जैसे सिंधु सभ्यता में लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी। वैदिक लोगों के द्वारा भी किस धातु का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था? तांबा। अगला है, वैदिक युगीन इतिहास का प्रधान स्रोत है। वैदिक युगीन जो इतिहास है उसका प्रधान स्रोत क्या है, कहाँ से लिया गया, कहाँ से जानकारी मिलती है? इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा please please please. Thirty first का अगर आप मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और थर्टी फर्स्ट का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। सुमेलित करना है तो ये जो वेद हैं दूसरी साइड संबंधित वेद हैं, उपवेद, और कौन से जो उपवेद हैं वो कौन से वेदों से संबंधित हैं ये बताना है। तो जैसे कि आर्य आयुर्वेद जो है, आयुर्वेद कौन से वेद से संबंधित है? तो आयुर्वेद जो है ये ऋग्वेद से संबंधित है। धनुर्वेद जो है ये किससे संबंधित है? ये यजुर्वेद से संबंधित है। ये सॉरी यहाँ पे मैंने मात्रा, यजुर्वेद से संबंधित है। गंधर्व वेद जो है ये है सामवेद से संबंधित, और शिल्प वेद या अर्थशास्त्र की बात करें तो ये अर्थवेद से संबंधित है। तो ये इस तरीके से है, पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, और तीसरे का चौथा, और चौथे का तीसरा। निम्नलिखित में से किसे सोम यज्ञ माना जाता है? तो किसे माना जाता है? अग्निष्टोम को। अगला क्वेश्चन है, विवाह प्रथा किसने कायम की थी जिसमें बाद में श्वेतकेतु औद्दालिक ने सुधार किया था? तो विवाह प्रथा किसने शुरू की थी? तो कायम करने वाले थे दीर्घतमा ऋषि, और बाद में इसमें श्वेतकेतु औद्योलिक ने इसमें सुधार किया था। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति में के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? उत्तर वैदिक काल की बात हो रही है, वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल जब उस समाप्ति की ओर जा रहा था तब स्त्रियों की स्थिति के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है वो बताना है। उन्हें संपत्ति का अधिकार नहीं था, करेक्ट है। उन्हें, उन्होंने उपनयन संस्कार का अधिकार खो दिया था, बिल्कुल। उन्हें शिक्षा प्राप्ति का अधिकार नहीं था, ये गलत है, यही कथन सही नहीं है। उन्हें राजनीति में भाग लेने का अधिकार नहीं था, बिल्कुल था।
स, तो अगला देखते हैं हम, सबसे नया वेद कौन सा है? सबसे नया वेद है अथर्ववेद। ऋग्वेद समाज किस, ऋग्वैदिक समाज किस रूप में संगठित था? तो जन जन के रूप में संगठित था। सुमेलित करना है, एक तरफ़ वेद हैं, दूसरी तरफ़ उनके यज्ञकर्ता हैं। जैसे कि ऋग्वेद में यज्ञकर्ता को बोलते थे होता या होत, यजुर्वेद में कहते थे अधर्व्यु, सामवेद में कहते थे उद्गाता या उद्गात्र, अथर्ववेद में कहते थे ब्रह्मा। तो इनके सामने इनके ये सुमेलित ही हैं, एक तरफ़ वेद है और इनके यज्ञकर्ताओं के नाम लिखे, यज्ञकर्ताओं को क्या कहा जाता था वो लिखा हुआ है। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है, आर्य शब्द का क्या शाब्दिक अर्थ है? तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ, उत्कृष्ट या अभिजात्य, उपरोक्त सभी। वनस्पति का देवता माना जाता है, वनस्पति के देवता किसको कहा जाता है? सोम देवता को। वेद शब्द का समान सामान्य अर्थ है, वेद का क्या मतलब है? वेद मतलब ज्ञान। अगला है ऋग्वेद के नौवें मंडल को कहा जाता है, ऋग्वेद के नौवें मंडल को क्या कहा जाता है? तो नौवें मंडल कौन सा है? नौवें मंडल को कहा जाता है सोम मंडल। निम्नलिखित में से किस वैदिक सूक्त में चार वर्णों के उद्गम का संदर्भ मिलता है? तो जो ब्राह्मण है, क्षत्रिय हैं, शूद्र हैं, तो ये जो हैं सब वैश्य हैं, तो ये निम्नलिखित में से किस वैदिक सूक्त के चार वर्णों के उद्गम का संदर्भ मिलता है? तो किसमें मिलता है? तो ये मिलता है पुरुष। वैदिक देवता इंद्र थे, जो इंद्र थे वो जो वैदिक देवता इंद्र थे तो किसके देवता थे वो? झंझावात के देवता, वर्षा के देवता, तो दोनों ही थे, एक व दो दोनों। झंझावात का देवता भी कहते थे और वर्षा का देवता भी कहते थे। वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? क्योंकि आ, क्योंकि वेदों की रचना ऋषियों द्वारा की गई है, क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है, क्योंकि वेदों की रचना पुरुषों द्वारा की गई है, तो क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। तो अगला हम देख लेते हैं, आर्यों का मूल स्थान कौन सा है? यह विवादग्रस्त प्रश्न है। आर्यों का मूल निवास स्थान भारत मानने वाले विद्वान हैं। तो वैसे तो मूल स्थान कोई नहीं बता सकता आर्यों का, लेकिन आर्यों का मूल स्थान जो है वो भारत को मानने वाले विद्वान कौन कौन से हैं? तो पंडित गंगानाथ झा, एल डी कल और डी एस त्रिवेदी उपरोक्त सभी मानते हैं कि आर्यों का मूल निवास स्थान भारत था। वेद शब्द का अर्थ है, ये अभी हमने देखा था, ज्ञान।
सबसे प्राचीन वेद व आर्य संस्कृति का प्रमुख स्रोत है। तो सबसे प्राचीन जो वेद है ऋग्वेद, और यही आर्य संस्कृति का प्रमुख स्रोत है। अगला है, ऋग्वेद में किसका उल्लेख है? ऋग्वेद में किसका उल्लेख है? ऋग्वेद में मंत्र। वेदों की भाषा जिसे देववाणी भी कहा जाता है, वह है वेदों की भाषा कौन सी है? संस्कृत। उपनयन नामक संस्कार किस अवसर पर आयोजित होता था? तो उपनयन नामक जो संस्कार था वो शिक्षा के प्रारंभ पे होता था। सुमेलित करना है। अथर्ववेद जो था वो किससे संबंधित था? औषधियों से संबंधित। ऋग्वेद था, इस, इस ऋग्वेद में हमें मिलती है ईश्वर महिमा। सामवेद संगीत से संबंधित और यजुर्वेद बलिदान विधि से, कदमकांड और बलिदान विधियों से। ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख देवी थी। ऋग्वैदिक कालीन जो प्रमुख देवी थी उसको क्या कहते थे? प्रमुख जो देवी थी उसको उषा, सूर्या और अदिति, उपरोक्त सभी। दस राज्य युद्ध जो था वो गुरु वशिष्ठ के ने राजा सुदास का साथ दिया था और एवं किसके द्वारा दस राजाओं के संघ का साथ दिया गया था? मतलब एक तरफ़ तो था सुदास, राजा सुदास, और दूसरी तरफ़ दस राजाओं का जो संघ था वो था। और जो सुदास था उसका साथ दिया था गुरु वशिष्ठ ने, और इन दस राजाओं का साथ, जो संघ का साथ किसने दिया था? गुरु विश्वामित्र ने। और इसमें विजय कौन हुए थे? राजा सुदास। ऋग्वैदिक काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? तो सबसे ऋग्वैदिक काल में सबसे महत्वपूर्ण नदी थी सिंधु। आर्य सर्वप्रथम कहाँ पर बसे? पंजाब। निम्नलिखित नदियों में से किसका ऋग्वेद में केवल एक बार उल्लेख हुआ है? तो गंगा नदी का सिर्फ़ एक बार उल्लेख हुआ है। आर्यों का प्रिय पशु कौन सा था? घोड़ा। वैदिक साहित्य में सभा और समिति को किस देवता की दो पुत्रियाँ कहा गया है? तो सभा और समिति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको प्रजापति जो देवता हैं उनकी दो पुत्रियाँ कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में मंडलों की संख्या कितनी है? तो ऋग्वेद में मंडल हैं दस। आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी, व्यवसाय पर आधारित थी। ऋग्वेद की प्रथम ऋचा किस देवता के प्रति है? तो ऋग्वेद में प्रथम ऋचा जो है ये वरुण देवता के प्रति है। ऋग्वेद में कुल ऋचाओं मंत्रों की संख्या कितनी है? एक हजार छह सौ। थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। सैंधव संस्कृति के विनाश के पश्चात भारत में जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो सैंधव संस्कृति के बाद में वैदिक सभ्यता आई है।
आर्यों के द्वारा। आत्मा के आवागमन की परिकल्पना निम्नलिखित में से सर्वप्रथम कहाँ मिलती है? तो ऋग्वेद में मिलती है। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, कहाँ के? केकय के थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमने पहले भी सुमेलित किया था, उसमें देखा था कौन सा सुमेलित है, उसमें जो अश्वपति जो शासक थे वो केकय के थे। वैदिक काल में गाँव के मुखिया को कहते थे। वैदिक काल में गाँव के मुखिया को का, क्या कहा जाता था? ग्रामणी। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। वेदांग की संख्या है, वेदांग कितने हैं? छह। वैदिक सभ्यता मुख्यतः किस प्रकार की थी? तो वैदिक जो सभ्यता थी वो ग्रामीण सभ्यता थी, सिंधु घाटी सभ्यता थी वो नगरीय सभ्यता थी। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। वैदिक कालीन वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन मिलता है कहाँ पर? ऋग्वेद में दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में मिलता है वैदिक कालीन वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन। ऋग्वेद में किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो शूद्र का उल्लेख सबसे पहले दसवें मंडल में मिलता है। अगला है ऋग्वैदिक भरतों का अधिवास था। ऋग्वैदिक भरतों का अधिवास था रावी घाटी में। ऋग्वेद में पुरंदर शब्द किस देवता के लिए उपयोग में लिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंद्र के लिए पुरंदर शब्द का उपयोग किया गया है। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराण है अट्ठारह। औषधि वनस्पतियों के विषय में सूचना किस वेद में है? तो ये जो है औषधि वनस्पतियों के बारे में जो सूचना है वो अथर्ववेद में है। मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन है? जैमिनी। आर्यों के भ्रमणशील होने के कारण इन्होंने कोई भौतिक अवशेष नहीं छोड़े। आर्य सभ्यता की जानकारी के मुख्य स्रोत क्या हैं? तो आर्य सभ्यता के जानकारी के मुख्य स्रोत हैं वेद। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। पुनर्जन्म का विचार सर्वप्रथम किस उप, उपनिषद के पूरक खंडों में तथा विस्तृत रूप से छांदोग्य उपनिषद में मिलता है? तो पुनर्जन्म का विचार सर्वप्रथम कहाँ पर मिलता है? तो पुनर्जन्म का जो विचार है वो सर्वप्रथम मिलता है हमें बृहदारण्यक उपनिषद में। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से किसने यह माना कि आर्यों का मूल निवास आर्कटिक प्रदेश था? आर्कटिक प्रदेश किसे बताया है आर्यों का मूल निवास? तो ये बताया है बीजी तिलक ने। सेकंड ऑप्शन, भारत में ऋग्वैदिक आर्यों का निवास स्थान कहाँ था? भारत में ऋग्वैदिक आर्यों का निवास स्थान जो था वो सप्त सिंधु क्षेत्र था। सबसे पुराना वेद है, सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। किस देवी या देवता को गायत्री मंत्र समर्पित है? तो वो सावित्री देवता को है, ऋग्वेद में है।
उपनिषदों की कुल संख्या कितनी है? 108। शुक्ल और कृष्ण के रूप में ज्ञात दो संस्करण संस्करण मिलते हैं। कहाँ पर मिलते हैं ये शुक्ल और कृष्ण के रूप में ज्ञात दो संस्करण? तो ये मिलते हैं यजुर्वेद में। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। कौन सा साहित्य वैदिक साहित्य से संबंधित है? तो शतपथ ब्राह्मण और बृहदारण्यक उपनिषद। वैसे तो कौन सा साहित्य वैदिक साहित्य से संबंधित है? तो ये दोनों ही हैं, एक व दो दोनों। निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो सबसे पहले वेद, फिर ब्राह्मण, आरण्यक और फिर उपनिषद। ये हमारा सही क्रम है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। अगला है, वेदों को चार भागों में किसने विभाजित किया? वेदों को चार भागों में वेद व्यास ने विभाजित किया। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो ये कठोपनिषद में प्राप्त होता है। सत्यमेव जयते उक्ति सर्वप्रथम कहाँ उक्त की गई? उपनिषद में। रामायण में कितने कांड हैं? तो सात कांड हैं, जैसे सुंदर कांड, अयोध्या कांड, बाल कांड, इस तरीके के जो कांड हैं ये सात हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में कृष्ण के प्राचीनतम संदर्भ पाए गए हैं? तो किसमें पाए गए हैं? छांदोग्य उपनिषद में। सही कथन है, इनमें से कौन सा सही कथन है? पूर्व वैदिक काल या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल जो था वो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हजार ईसा पूर्व तक था। तो बिल्कुल सही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का जो काल था वो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व था। उत्तर वैदिक संस्कृति का जो काल था वो 1000 से 600 ईसा पूर्व था। ये भी बिल्कुल सही है, दोनों ही ध्यान रखेंगे। जो ब्राह्मण युग था वो 800 से 600 ईसा पूर्व था। उपयुक्त सभी सही हैं। प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे, तो निष्क जो थी वो मूल्य होता था। तो ये बताना है कि प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे, किस क्या जाने जाते थे? स्वर्ण आभूषण, इनसे लेन देन होता था। राजसूय से संबंधित अनुष्ठानों का वर्णन है। राजसूय से संबंधित जो अनुष्ठान होते थे वो उनका वर्णन किसमें है? तो ये जो अनुष्ठान थे, कर्मकांड थे, ये यजुर्वेद में। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है तो वो है सांख्य दर्शन। उपनिषदों में दर्शन शास्त्र के किस पक्ष पर सबसे अधिक जोर दिया गया है? तो कौन से पक्ष पर? ज्ञान। भारत में किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? कौन सी स्थल की खुदाई से मिले हैं? तो अतरंजी खेड़ा। थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, सीकता, अपाला और विश्वारा थे, ये सब कौन थी?
ये विदुषी महिलाएँ थी, ये विदुषी महिलाओं के नाम है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। ऋग्वैदिक समाज के बारे में सही कथन है। ऋग्वैदिक समाज जो था उसमें ग्रामों को मिलाकर एक विष का निर्माण होता था, बिल्कुल सही। गाँवों को मिलाकर जो एक विष बनता था और विष का जो सर्वोच्च अधिकारी होता था उसको विषपति कहा जाता था। और इन्हीं विषों को मिलाकर, बहुत सारे विष मिलाकर, मतलब गाँवों को मिलाकर एक विष बनता था, बहुत सारे विषों को मिलाकर एक जन बनता था और जन का निर्माण होता था जिसका सर्वोच्च अधिकारी जो होता था उसको रक्षक, गोपति या राजन कहा जाता था। ये भी सही है, तीनों कथन सही है, उपयुक्त सभी सही हैं। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ऋग्वैदिक विवाह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऋग्वैदिक विवाह के संदर्भ में बताना है। तो समाज में अंतर्जातीय विवाह प्रचलित थे लेकिन बाल विवाह नहीं होते थे, बिल्कुल सही। समाज में नियोग प्रथा प्रचलित थी, बिल्कुल। समाज में पुनर्विवाह होते थे, बिल्कुल। तो उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वो थे बादरायण। अगले बात करते हैं हम, प्रारंभिक वैदिक कालीन आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो प्रारंभिक वैदिक कालीन आर्यों का वैसे तो खेती और पशुपालन दोनों था, कृषि व पशुपालन, लेकिन मुख्य तौर पर पशुपालन। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो किसकी उपासना था? प्रकृति की। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। प्राचीन साहित्य में वर्णित विवाहों के प्रकार हैं। कितने प्रकार के विवाह होते थे? आठ प्रकार के, जिसमें से चार तो थे वो सही माने जाते थे जिनको, और चार को सही नहीं माना जाता था। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था। न्याय दर्शन को किसने प्रचारित किया था? गौतम ने। वह केंद्रीय राजनीतिक संस्था या सामान्य जनता की प्रतिनिधि सभा जो राजा की नियुक्ति पदच्युत करने व उस पर नियंत्रण रखने का कार्य करती थी, उसको क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता था समिति। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में कौन से वर्णों का उल्लेख है? तो ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में कौन कौन से वर्णों का उल्लेख है? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, शूद्र नहीं था, ये तीन थे। तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। अगला है, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। तो वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है कौन सा? शुल्ब सूत्र। शुल्ब सूत्र। ऋग्वैदिक का एक महत्वपूर्ण मंडल निम्नलिखित देवताओं में से किसी एक को ही समर्पित सूक्तों का संग्रह है। तो वो सोम को संग्रह संग्रहित है। ऋग्वेद का एक जो नौवां मंडल है वो एक देवता सोम को समर्पित है। जुताई, बुआई, कटाई का उल्लेख कहाँ पर मिलता है? तो शतपथ ब्राह्मण में। निम्नलिखित में से सही कथन का चुनाव करना है। ऋग्वैदिक काल में कन्याओं को वैदिक शिक्षा दी जाती थी, बिल्कुल। ऋग्वेद काल में दास प्रथा का प्रचलन था, बिल्कुल। ऋग्वैदिक काल में विदुषी महिलाओं को ऋषि कहा जाता था, तो बिल्कुल जो उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। वैदिक धर्म आधारित था, वैदिक धर्म यज्ञ पर। महापुराणों की संख्या कितनी थी? है अठारह। तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। स्मृतियों में वर्णित विवाह के किस प्रकार में वर द्वारा कन्या के पिता को एक गो जो दान दी जाती थी, गो विदुन देना पड़ता था, वो उस विवाह को क्या कहा जाता था? आर्ष विवाह। आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ जो था वो था सोमरस। वैदिक काल में ऋषि वशिष्ठ किस वंश से संबंधित थे? तो गुरु ऋषि जो थे ऋषि वशिष्ठ, वो थे भरत वंश से। संस्कारों का शास्त्रीय विवेचन सर्वप्रथम बृहदारण्यक उपनिषद से प्राप्त होता है, वह इनकी संख्या है। तो संस्कारों का शास्त्रीय जो विवेचन है वो सबसे पहले बृहदारण्यकोपनिषद से प्राप्त होता है और इनकी संख्या है, तो इनकी संख्या है सोलह। सोलह संस्कार थे। संस्कारों का वर्णन निम्नलिखित में से किस मूल पाठ में है? तो किसमें है? गृह सूत्र में। थर्ड, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं पतंजलि। याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद किसमें मिलता है? बृहदारण्यक उपनिषद में। वैदिक काल में परिवार का मुख्य कहलाता था, तो वैदिक काल में जो परिवार का जो मुख्य होता था उसको क्या कहते थे? कुलप, कुल का जो मुखिया कुलप। वाजसनेयी संहिता कहा जाता था शुल्क शुक्ल यजुर्वेद को, सॉरी शुक्ल यजुर्वेद। ऋग्वेद में वर्णित धर्म का आधार था प्रकृति पूजा। महाभारत का पुराना नाम क्या क्या था? जय संहिता, जय संहिता। केंद्रीय राजनीतिक संस्था समिति के सभापति को क्या कहा जाता था? तो केंद्रीय राजनीतिक संस्था जो थी जिसे समिति कहा जाता था, उसके जो सभापति थे उनको क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता था ईशान। उत्तर वैदिक काल में वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? उनको जाना जाता था श्रमण नाम से। ऋग्वैदिक काल में निम्न में से कौन एक शासकीय पदाधिकारी नहीं था? तो मंत्री नहीं थे। प्रसिद्ध सूक्ति तत्वमसि निम्नलिखित में से किस एक उपनिषद में मिलती है? छांदोग्य उपनिषद में। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। ऋग्वेद में दूसरा महत्वपूर्ण देवता है, तो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण इंद्र और दूसरे नंबर पे अग्नि।
ऋग्वेद में सिर पर धारण करने वाली पगड़ी को क्या कहा गया है? उष्णीय। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? ये हम पहले भी देख चुके हैं, इंद्र। भगवान इंद्र का जो है उसके लिए पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है। प्रसिद्ध दस राज्य युद्ध या दस राजाओं का जो युद्ध है, उल्लेख है उसका किसमें? ऋग्वेद में। सभा और समिति संस्थाएँ थी आर्यों की। प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है वो बताना है। वे संस्कृत बोलने वाले थे, बिल्कुल। वे घुड़सवारी किया करते थे, बिल्कुल। वे कई झुंडों में भारत पहुँचे, ये भी बिल्कुल सही है। वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, नहीं ग्रामीण सभ्यता थी तो नगरों में निवास नहीं करते थे। तो ये हमारा जो है ये सही नहीं है, फोर्थ। अगला है ऋग्वैदिक शब्द रीत किसकी व्याख्या को स्पष्ट करता है? तो ये किसकी व्याख्या को स्पष्ट करता है? भौतिक व नैतिक व्यवस्था, अंतरिक्षीय और नैतिक व्यवस्था, सृष्टि की नियमितता, उपरोक्त सभी। अगला देख लेते हैं, अस्तो मा सद्गमया तथा गायत्री मंत्र कहाँ से लिए गए हैं? ऋग्वेद से। आर्यों का सबसे प्राचीन संस्था जनसभा कौन सी थी? विदथ। विदथ बोलते थे उसे। ऋग्वेद में संपत्ति का मूल मुख्य रूप क्या था? तो गोधन, मतलब वो गाय को सबसे सर्वोपरि मानते थे वो, और जो ऋग्वेद में संपत्ति का मुख्य रूप जो था वो गोधन ही था, और गायों से ही मोस्टली वो लेन देन भी कर लेते थे। तो वैदिक काल में देवताओं व मनुष्यों के मध्यस्थ के रूप में कौन से देवता को जाना जाता था? देवताओं और मनुष्यों के मध्यस्थ का काम कौन करता था वैदिक काल में? अग्नि। अगला है शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो ये ज्यामिति से संबंधित है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। दस राज्य युद्ध में जिसमें दस राजाओं का युद्ध हुआ, पाँच आर्य थे और पाँच आर्योत्तर थे। को पराजित करने वाले भरत वंश के राजा कौन थे? तो मैंने ये बताया था कौन विजय विजय हुई थी, किसकी विजय हुई थी? सुदास की। उत्तर उत्तर ऋग्वैदिक काल में राजा का पद होता था अनुवांशिक। प्रथम विधि निर्माता कौन है? मनु। वैदिक काल का वह देवता जो असुर कहलाता है एवं जल निधि का प्रतिनिधित्व करता है वो है वरुण। वरुण को असुर कहलाता है और जल निधि का प्रतिनिधित्व करता है। आर्यों के प्रिय देवता थे, आर्यों के प्रिय देवता थे इंद्र। ऋग्वेद में एक मंत्र में रुद्र शिव को कहा गया है, क्या कहा गया है? त्र्यंबकम। प्रारंभिक वैदिक काल की सबसे सामान्य शासन व्यवस्था क्या थी? गणतंत्र।
सुमेलित करना है ऋग्वेद में आ, क्या है? स्रोत एवं प्रार्थनाएँ हैं। यजुर्वेद में स्रोत एवं कर्मकांड, सामवेद में संगीत में स्रोत और अथर्ववेद में तंत्र मंत्र एवं वशीकरण। ये किसमें इसका उल्लेख मिलता है? ये सुमेलित करना था। अगला है, आर्यों के कबीलाई समाज की बुनियादी इकाई थी। आर्यों के कबीलाई समाज की बुनियादी इकाई थी पितृसत्तात्मक परिवार। सिंधु सभ्यता जो थी वो मातृसत्तात्मक थी। अर्थवेद, अथर्ववेद को किस अन्य नाम से जाना जाता है? अथर्ववेद को ब्रह्मवेद भी कहते हैं। निम्नलिखित ब्राह्मण मूल ग्रंथों में से कौन सा एक ऋग्वेद से संबंधित है? तो वो है ऐतरेय ब्राह्मण। निम्नलिखित फ़सलों में से किस फ़सल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? कौन सी फ़सल का ज्ञान नहीं था? तो चावल, जौ और गेहूँ का था, तंबाकू का नहीं था। फ्रेंड्स, मैं थोड़ा सा फास्ट करवा रही हूँ, अगर आपको किसी का आंसर सोचना है तो आप पॉज कर सकते हो वीडियो को, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास 170 क्वेश्चंस हैं, तो हमें थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा। मैक्स मूलर के मतानुसार आर्य मूल निवासी थे। आर्य कहाँ के मूल निवासी थे? मैक्स मूलर के अनुसार मध्य एशिया के। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? श्रीमद् भगवद गीता। उत्तर वैदिक युग में जाति प्रथा का आधार हो गया था। तो पहले तो क्या था, बाद में क्या हो गया था? पहले आ, मतलब आनुवांशिक मतलब जन्म के आधार पर उत्तर वैदिक युग में जाति का जाति प्रथा का आधार हो गया था जन्म के हिसाब से। ऋग्वेद में कौन सी कबीलाई परिषद का उल्लेख है? तो विदत का है, सभा का है और समिति का भी है। उपरोक्त सभी आर्यों की भाषा थी कौन सी? संस्कृत। ऋग्वैदिक सभ्यता का वह तत्व जिसकी उपनिषदों के ऋषियों ने आलोचना की वह कौन सा था? यज्ञवाद। अगला है, उत्तर वैदिक काल में प्रजापति सृष्टा विष्णु एवं रुद्र अधिक महत्वपूर्ण हो गए। वह शूद्रों के लिए कौन से देवता निर्धारित किए गए? तो उत्तर वैदिक काल में जो थे, पहले जो थे वो तो कौन से देवता थे? अग्नि, इंद्र, ये महत्वपूर्ण थे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो थे प्रजापति, विष्णु, रुद्र, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए थे और शूद्रों के लिए एक देवता जो थे वो निर्धारित किए गए थे। तो वो कौन से थे ये बताना है। तो उनके लिए निर्धारित किए गए थे पुष्ण, मवेशियों का देवता। ऋग्वैदिक आर्यों से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन बताना है यहाँ पर। वह गाँव में रहते थे, बिल्कुल वह दूत क्रीड़ा नहीं जानते थे, यही असत्य है, वो जानते थे।
और उनमें बहुविवाह का प्रचलन था, बिल्कुल। सामाजिक जीवन का की प्राथमिक इकाई परिवार था, बिल्कुल। सुमेलित करना है, एक तरफ़ वेद है, दूसरी तरफ़ उनके रचनाकार हैं। यजुर्वेद के रचनाकार विश्वामित्र, बिल्कुल। सामवेद के भरत मुनि, बिल्कुल। और अथर्ववेद के विश्वकर्मा, बिल्कुल। तो ये तीनों ही सही हैं, सुमेलित हैं। चार आश्रमों के बारे में सत्य कथन बताइए। चारों आश्रमों के बारे में सत्य कथन बताना है तो सबसे पहला है ब्रह्मचर्य आश्रम 25 सालों तक की 25 साल की उम्र तक का होता था। इसमें व्यक्ति विद्या अध्ययन करता था, बिल्कुल सही। गृहस्थाश्रम जो था वो 25 से 50 वर्ष तक होता था, विवाह कर गृहस्थी का निर्वहन करता था, बिल्कुल। वानप्रस्थ आश्रम जो था वो 50 से 75 वर्ष के बीच में था, इसमें व्यक्ति को वन की ओर गमन करना होता था, बिल्कुल। संन्यास आश्रम जो था वो पिचहत्तर से 100 वर्ष की उम्र, वर्ष की उम्र के लिए होता था। संस्कार सांसारिक मोह माया त्यागनी होती थी इंसान को संन्यास आश्रम में, बिल्कुल सही, उपयुक्त सभी सही हैं। ऋग्वेद के किस मंडल में राष्ट्र का उल्लेख मिलता है? तो राष्ट्र का उल्लेख दसवें मंडल में मिलता है। समिति का अध्यक्ष को क्या कहते थे? तो समिति के अध्यक्ष को ईशान कहा जाता था और जो सभा के सदस्य होते थे उनको सुजान कहा जाता था। ऋग्वैदिक काल में राजा जिन मंत्रियों की सहायता से कार्य करता था उन्हें उन मंत्रियों को क्या कहते थे? रत्नीन कहते थे। और जो व्यापारियों के जो प्रधान होते थे उसको सृष्टिन कहते थे। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखेंगे। यजुर्वेद का अंतिम भाग किस नाम से जाना जाता था जिसका संबंध याज्ञिक अनुष्ठान से न होकर आध्यात्मिक चिंतन से है? तो वो कौन सा है? ईशोपनिषद। वैदिक काल में फारस की खाड़ी वाले देशों से व्यापार करने वाले व्यापारियों को क्या कहा जाता था? तो फारस की खाड़ी वाले देशों से व्यापार करने वाले व्यापारियों को देवपणी कहा जाता था। थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ प्राचीनतम ब्राह्मण ग्रंथों में से एक है जिसमें व्रातिस्तोम उत्सव, ये जो उत्सव है जिनके द्वारा अनार्यों को आर्य बनाया जाता था, का उल्लेख कौन से ग्रंथ में मिलता है? तो वो तांडव ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है। सुमेलित करना है। अमाजू किसे कहा जाता था? अमाजू जो कन्या आजीवन विवाह नहीं करती थी उसे अमाजू कहते थे। पुनर्भू किसे कहा जाता था? जो विधवा का पुनर्विवाह हो जाता था, जो उस, उसका पुनर्विवाह होने के बाद में उसे पुनर्भू कहते थे। वाधुय किसे कहा जाता था? विवाह के समय पर जो वर और वधू द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र थे उसे वाधुय कहा जाता था। और ब्रह्मवादिनी तो हम पहले भी देख चुके हैं, विदुषी महिलाओं को जो आजीवन कुंवारी रहकर शिक्षा प्राप्त करती थी, उन विदुषी महिलाओं को ब्रह्मवादिनी कहते थे, ब्रह्मवादिनी। सो आपको होप आपको ये 170 क्वेश्चन पसंद आए होंगे, और अगर पसंद आए हैं प्लीज़ लाइक बटन को प्रेस करना और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना चैनल को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। So thank you.